नमस्कार, मैं RD Bharti और आप देख रहे हैं बिहारी सुल्तान। 30 जून 2020 की कुछ ज़रूरी खबरें, कल बहुत कुछ बदलने वाली है, यानी 1 जुलाई से बहुत कुछ बदलने वाली है। आप पूरे वीडियो में बने रहें और मैं आपसे कभी नहीं कहूँगा अब कि आप हमें सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आप अपने मर्जी से जो कुछ करना चाहते हैं वही करते हैं। हम बार बार रिक्वेस्ट करते हैं, हमारा चैनल न्यूज़ चैनल है, परंतु बहुजन मिशन को हम आगे बढ़ाने के लिए तत्पर रहते हैं। तो सबसे पहले ज़रूरी खबरें मैं आपको बता दूं, केंद्र सरकार ने 59 चाइनीज ऐप को बंद कर दिया, जिसमें टिकटॉक भी है और बहुत सारे आलोचना करने वालों ने ये कहा कि पेटीएम को क्यों नहीं बंद किया, बाकी चीज़ों को क्यों नहीं बंद किया। हो सकता है भारत सरकार धीरे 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 सारा काम करेगी। ग्लोबल टाइम्स जो चाइना का है उसने ये कहा कि 30% हमारा व्यापार ठप होता नज़र आ रहा है और यही हाल रहा तो 50% कुछ महीनों में चीन और भारत के बीच व्यापार जो है ख़त्म हो जाएगा। रही बात ये कि नेपाल के विदेश मंत्री प्रदीप ने साफ साफ कहा कि केपी शर्मा ओली जो नेपाल के प्रधानमंत्री हैं, उनके वक्तव्य से, उनके मुहिम से हमारा रिश्ता खराब हो रहा है, जिससे नेपाल पर बहुत बुरा असर पड़ रहा है। मैं आपको बता दूं 1 जुलाई से क्या क्या चीज़ें जो है शुरू होने वाली है। सबसे पहले तो आपको ये बता दें, तत्काल टिकट भी शुरू होने की संभावना है। दिल्ली सरकार केंद्र सरकार को लेटर लिख रही है कि दिल्ली मेट्रो भी स्टार्ट की जाए। वो शाम तक खबरें आपको मिल सकती है। रही बात ये कि 1 जुलाई से इनकम टैक्स एक्ट में भी एक प्रावधान आया है, अगर एक साल में आप 20 लाख रुपये कैश में निकाल लेते हैं अपने बैंक अकाउंट से, तो अगर आप हर साल रिटर्न भरते हैं तो आपसे 2% काटा जाएगा। अगर आप केवल आईडी प्रूफ के लिए पैन कार्ड बनाए हुए हैं, कोई भी लेखा जोखा आयकर विभाग को नहीं देते हैं और 20 लाख रुपये निकाल लेते हैं अपने बैंक अकाउंट से, तो आपसे 20% पैसे काट लिए जाएंगे और आपसे पूछा जाएगा ये पैसे आपके बैंक अकाउंट में कैसे आया, कहाँ से आया। बहुत सारी पूछताछ हो सकती है। विशेषज्ञों के अनुसार डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने के लिए यह कदम उठाया गया है। अब मैं आपको बता दूं कि भारत और चीन का जो तनाव है ये धीरे धीरे बढ़ रहा है। भारत चीन को झटका दे रहा है और चीन अमेरिका को झटका दे रहा है। चाइना में अमेरिकी उत्पाद बिकते हैं तो चाइना अमेरिकी उत्पाद के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगा रहा है। भारत में चाइनीज उत्पाद के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाया जा रहा है।
मैं भारत के प्रधानमंत्री जी से भी अपील करना चाहूँगा कि अगर आप चाहें तो 2 दिनों के अंदर चीन आपके घुटनों के नीचे आ जाएगा। अगर आपको यह सलाह मंजूर हो तो हिमाचल के सर्किट हाउस में जो दलाई लामा हैं उनको दिल्ली में लाकर स्थापित कर दिया जाए। बहुत सारे सरकारी भवन हैं दिल्ली में आपके पास, और दलाई लामा को स्वतंत्र तिब्बत राष्ट्र का प्रधानमंत्री घोषित कर दिया जाए, सदन से पास कर दिया जाए और उनको इज्जत के साथ रखें, चीन घुटनों के नीचे आ जाएगा। हांगकांग में जो प्रोटेस्ट हो रहा है, आप उसमें इंटरेस्ट क्यों नहीं लेते? वहां पर सपोर्ट क्यों नहीं करते? ताइवान को सपोर्ट क्यों नहीं करते? चीन पाकिस्तान को सपोर्ट कर सकता है, चारों तरफ से आपको घेर सकता है, जम्मू कश्मीर में आपके खिलाफ साजिश रच सकता है। आप ताइवान, हांगकांग, जो तिब्बत, यहाँ पे आप क्यों नहीं कर सकते? जैसा चीन कर रहा है वैसा आप शुरू कर दें। यूएनओ क्या हर जगह आपके सामने चाइना हाथ जोड़े हुए खड़ा रहेगा। ये जो है कूटनीति है। हाँ, यह बात सही है कि बहुत सारे चाइनीज प्रोडक्ट के ऊपर भारत ने रोक लगा दिया, बहुत सारे जो ऐप है, स्टार्टअप है चाइना के, उसके ऊपर रोक लगा दिया। यहाँ तक बिहार में गांधी सेतु के बगल में एक पुल जो है बनाने की परियोजना थी, उसमें L&T और कई भारत की कंपनियां थी जिसने ठेका लिया था, परंतु उन कंपनियों को चाइनीज़ कंपनी के साथ पार्टनरशिप था। भारत इतनी एहतियात बरत रही है, अगर कोई आदमी या कोई कंपनी चाइनीज़ कंपनी का साथ है, पार्टनर में है, उसको भी ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं देंगे। धीरे धीरे ये चीन की घेराबंदी कर रहे हैं। और नेपाल को भी अब यह समझ में आने लगा है कि भारत से बैर रखकर जो है ज़्यादा दिन नहीं चल पाएगा, कुछ दिनों के लिए तो रहेगा। यहाँ तक केपी शर्मा ओली सदन में अब अकेले पड़ गए हैं। उन्होंने चीखना शुरू कर दिया है कि नई दिल्ली और काठमांडू मिलकर हमें सत्ता से बाहर करने की साजिश रच रही है। अब रही बात ये, बहन Mayawati जी ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कह दिया कि बहुजन समाज पार्टी एक राजनीतिक दल बाद में है, पहले यह मूवमेंट है, बहुजन मूवमेंट है, बहुजन मिशन है, इसलिए इसको हमेशा राजनीतिक नज़रिए से नहीं देखना चाहिए। उन्होंने साफ साफ कहा अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि हमेशा जो है हम सरकार के खिलाफ रहे हैं, कांग्रेस की बुराई इसलिए करते हैं, कांग्रेस के खिलाफ इसलिए बोलते हैं कि जितने भी प्रवासी श्रमिक प्रदेश गए ये कांग्रेस के शासनकाल की देन है। कांग्रेस के शासनकाल में बहुत ज़्यादा बुरा हुआ और जिस वजह से आज कांग्रेस बिल्कुल विपक्ष में भी जीरो बना हुआ है। अगर बीजेपी भी ऐसा करती रही तो बीजेपी के साथ भी यही होने वाला है। अपने वर्चुअल रैली में उदित राज जी ने भी कई प्रश्न उठाए। उन्होंने साफ साफ कहा, हमें समाज को आगे लेकर जाना है, हर मुद्दे को टच करना है, केवल जातिवाद और आरक्षण ही मुद्दा नहीं है, केवल जो है ब्राह्मणवाद ही मुद्दा नहीं है। अगर ब्राह्मणवाद मुद्दा होता तो हम टीचर अपॉइंट कर देते, समाज में लोगों को बताते, लेकिन हर मुद्दे पे लड़ाई लड़नी है। उस लड़ाई को छोड़कर केवल हम जातिगत मामले में उलझ कर रह जाते हैं। आप बने रहिए बिहारी सुल्तान चैनल के साथ, हम आपके लिए बिल्कुल सटीक खबरें लेकर आते रहेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय भीम, जय भारत।